Hello everyone, welcome to BioBiTs. आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक नई यूनिट के बारे में जो RPSC assistant professor exam में बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इससे एक या दो क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा और किसी भी एक ASSISTANT PROFESSOR EXAM में जिसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा है वहाँ पे एक या दो मार्क्स, एक या दो मार्क्स ही आपको मेरिट लिस्ट में ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो ये जो इम-, जो यूनिट है बेसिकली इससे कोई ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं आता है, मॉडरेट लेवल का आता है या बहुत ईजी लेवल का आता है। अगर जब जस्ट बिकॉज हमें थोड़ा-थोड़ा भी आइडिया होगा तो हम क्वेश्चन को कर सकते हैं, अप्रोच कर सकते हैं। और अगर हमें दो या एक मार्क्स गेन हो जाता है तो उसमें ज़्यादा बुरा है क्या, ठीक है। तो बेसिकली इस यूनिट का नाम क्या है? Statistical स्टडी ऑफ biology, ठीक है। स्टैटिकल स्टडी इन biology कह लो या ऑफ biology कह लो, मतलब स्टैटिक, statistics का यूज करके हमें biology में जो डाटा है उसके बारे में पता करना है, ठीक है। अच्छा, किसी भी एग्ज़ाम को जाने से पहले हमें उसका सिलेबस ज़रूर देखना चाहिए। तो बेसिकली अगर इस यूनिट के बारे में देखें तो इसमें सिलेबस जो मेंशन किया हुआ है उसमें लिखा हुआ है कि principle and practice of statistical method in biological research, sample and population के बारे में बताना है आपको, data collection and processing in research की डाटा को कैसे कलेक्ट करते हैं, उसका प्रोसेस कैसा होता है, इस सब के बारे में आपको पता होना चाहिए। बेसिक statistics के बारे में पता होना चाहिए कि एवरेज क्या है, डिस्पर्सन क्या है, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन क्या है, इन सब के बारे में पढ़ना होगा। तो आज जो हम पढ़ेंगे बेसिकली आज हम यहाँ तक पढ़ेंगे, ठीक है। जो मीन, मोड, मीन, मीडियन, मोड, ये सब चीज़ें हैं, ये हम नेक्स्ट लेक्चर में क-, करेंगे, ठीक है। अगर आप मुझसे पूछो कि सर इसको ख़त्म होने में कितने लेक्चर लगेंगे, तो मैं कहूँगा दस लेक्चर इसके पूरे लगेंगे, ठीक है। और दस लेक्चर के बाद हम करेंगे क्वेश्चन एंड आंसर, ठीक है। उससे पहले नहीं करेंगे, उसका रीज़न है कि मेरा ये मानना होता है कि पहले किसी यूनिट को पूरा पढ़ लेना चाहिए, उसके बाद क्वेश्चन अप्रोच करने चाहिए, क्योंकि अगर आपने पहले अप्रोच कर ली तो आपको उस टॉपिक का तो समझ में आएगा, लेकिन जब उसमें कंसेप्ट ऐड होते जाएँगे तो वो चीज़ें डिफ़िकल्ट होती जाएगी, वो चीज़ें एक तरीके से खिचड़ी बन जाती है, ठीक है। तो उसको समझना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस वजह से हम क्या करेंगे, पहले थ्योरी पोर्शन पूरा करेंगे, फिर उसके बाद हम जो भी पाँच दस, अ, जो लेक्चर होंगे उसमें हम सारे क्वेश्चन करेंगे, सारे स्टेट के, कुछ स्टेट्स के करेंगे पहले कि कौन-कौन से ASSISTANT PROFESSOR EXAM में किस तरीके के क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है, सी एस आई आर में किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, उन सबको देखेंगे। और एक और चीज़, क्योंकि इन लेक्चर में कुछ ना कुछ चीज़ छूट जाएगी, लेकिन आपको तब भी वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा बाय एलिमिनेशन मेथड। तो हमको क्या करना है, ऑप्शन को एलिमिनेट करना है और उससे हम आंसर तक ईजिली पहुँच जाएँगे, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं इस चैप्टर के बारे में जिसका नाम है statistical स्टडी ऑफ biology, ठीक है।
या इन biology, ठीक है। अच्छा, जो अगर हम statistics का यूज कर रहे हैं biology में तो उसी को हम क्या कहते हैं बेसिकली, उसको हम कहते हैं BIOSTATISTICS, ठीक है, या फिर उसी को हम कहते हैं बायोमेट्री। बेसिकली ये यही टर्म है, इस कोई एक अलग सी चीज़ नहीं है, ठीक है। statistics का अगर हम बायो में यूज कर रहे हैं तो वो बायोमेट्री कहला जाएगी, ठीक है। अगले टॉपिक पे चलते हैं। टॉपिक है, सबसे पहले हमको समझना होगा कि statistics क्या है बेसिकली। तो statistics है क्या? statistics ब्रांच है किसकी? मैथ की, जहाँ पे हम किसके बारे में स्टडी करते हैं, हम स्टडी करते हैं डाटाज के बारे में। अब डाटा क्या होती है? डाटा बेसिकली न्यूमेरिकल वैल्यू लगा लो या फिर हमारे पास किसी भी चीज़ के बारे में पता करने के लिए नंबर बता लो, है ना, या फिर लोगों के प्रकार के बारे में बता लो, उस चीज़ के क्वांटिटी के बारे में बता दो, तो वो सब तरीके का एक डाटा होता है, ठीक है। डाटा, आंकड़ा, हिंदी में आंकड़े कहते हैं, ठीक है। अब जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, एक एग्जांपल लिया मैंने कि स्टूडेंट्स के जो थंब प्रिंट है इन एग्जामिनेशन, वो किस तरीके से एक डाटा का काम करेगा और उस, उस पर हम किस तरीके से statistics लगा के हमारे काम में आ सकते हैं। तो देखो, जैसे मैंने थंब लगाया तो मेरे पास जो सिस्टम है उसके पास इंफॉर्मेशन जाएगी कि ये मेल है या ये फीमेल है, इसकी एज कितनी है, ठीक है, और, और क्या इसके ब्लड ग्रुप के बारे में पता चल जाएगा, कुछ भी और भी जो डिटेल्स हैं वो पता चल जाएगी, ये कहाँ का रहने वाला है इसके बारे में पता चल जाएगा। तो इस तरीके से हमारे पास कई सारा डाटा आ गया। अब हम इसके बारे में अलग-अलग इसको डिवाइड करके जो हमको चीज़ चाहिए होगी वो हम पता कर लेंगे, ठीक है। अब आते हैं कि स्टैटिस्टिक है क्या, या फिर type of statistic, statistics, statistic के प्रकार कितने टाइप के होते हैं, ठीक है। तो पहला तो होता है डिस्क्रिप्टिव टाइप का, नाम से पता चल रहा है डिस्क्रिप्टिव मतलब डिस्क्राइब करना है। किसको डिस्क्राइब करना है अब जी? डाटा को डिस्क्राइब करना है, तभी तो स्टैटिस्टिक काम आएगी, ठीक है। और दूसरा है इन्फेरियंसल, जो इन्फेरियंसल जो हमारी स्टैटिस्टिक है वो, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं डिस्क्रिप्टिव के बारे में। डिस्क्रिप्टिव में होगा क्या बेसिकली, हमने क्या किया कि हमें कोई भी हमारे पास एक पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन मतलब एक बहुत बड़ी चीज़ है ना, बहुत बड़ी डाटाओं का समूह, ठीक है। मैंने मान लिया कि ये इतने सारे लोग हैं, ठीक है। अब इनमें से मैंने क्या किया कि एक सैंपल उठाया, ठीक है, इनमें से कुछ लोगों को उठाया, ठीक है, मैंने इतने लोगों को उठाया और इनमें से पता किया कि इनमें से औरतें कितनी हैं, ठीक है, इनमें से फीमेल कितनी है और इनमें से मैन कितने हैं, ये मैंने पता किया। तो मैंने क्या किया बेसिकली एक बहुत बड़े लार्जर अमाउंट से एक छोटी सी चीज़ के बारे में पता किया, ठीक है, ओके। नाउ अगर मैं दूसरी टाइप की बात करूँ जो कि है इन्फ्रेंशियल जो स्टैटिस्टिक है, इसके अंदर क्या है बेसिकली, मैंने मान लिया कि ये जो मेरे पास एक डाटा और है, एक डाटा क्या है, मतलब मेरे को क्या पता चला कि मैं अब उल्टा जाऊँ कि मेरे को पता चला कि तीन मैन हैं, दो वुमेन हैं, ठीक है।
ठीक है, इस सैंपल में तीन मैन हैं, दो वुमेन हैं। ऐसी मैंने कितने सैंपल ले रखे हैं, दस सैंपल ले रखे हैं, तो ये कितने हो गए, पचास लोग। तो मैं अगर उल्टा जाऊं तो मेरे को क्या पता चल जाएगी, पॉपुलेशन के बारे में पता चल जाएगा। तो ये जो स्टैटिक्स है, जो रिवर्स स्टैटिक्स है, इसी को कहते हैं इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक। ठीक है, बात समझ में आई। अगर मैं सीधा जाऊंगा मतलब पॉपुलेशन से सैंपल की ओर जाऊंगा या सैंपल से डाटा के बारे में पता करूंगा, तो उसको हम क्या कहेंगे, डिस्क्रिप्टिव। और अगर इन्फ्रेंशियल किसे कहेंगे, जिसमें हम बेसिकली क्या कर रहे होंगे कि उसके बारे में पता कर रहे होंगे। देखो जैसे कि इस वाली चीज़ में हम पता कर रहे हैं कि हमने जैसे माना कि ये कुछ चार कुछ लोग हैं, इससे हमने एक सैंपल बनाया, ठीक है। तो अगर जैसे ही हमने ये सैंपल बनाया तो इस टाइप का जो इस पे जो स्टैटिस्टिक लगेगी वो होगी डिस्क्रिप्टिव टाइप की, है ना, इसको हम डिस्क्राइब करेंगे। लेकिन अगर मैं उल्टा जाऊं, मतलब मैं इन लोगों से पता करूं कि ये लोग कितने हैं, ठीक है, उसी को हम क्या कहेंगे, इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक। ठीक है, बात समझ में आई। अब अगले टॉपिक पे चलते हैं। अब देखो डाटा को हमको मेज़र करना है तो हमारे पास बेसिकली एक स्केल तो होना चाहिए। जैसे हम किसी की हाइट मेज़र करते हैं, एक छोटा सा बेसिक सी चीज़ समझते हैं। अगर मेरे को एक किसी भी चीज़ की हाइट मेज़र करनी है तो उसके लिए मेरे पास एक स्केल तो होता है ना, मैं तभी तो पता करूंगा कि वो कितने सेंटीमीटर का है, कितने मीटर का है, है ना। तो वो स्केल कितने टाइप के होते हैं, अब हम उसके बारे में पढ़ते हैं। उससे पहले एक छोटा सा टॉपिक, वेरिएबल क्या है। वेरिएबल क्या होता है, मतलब वो चीज़ जो वेरी करे, मतलब जैसे मैंने किसी चीज़ में चेंज किया और कोई चीज़ चेंज हो गई तो वो क्या होगा, वेरिएबल होगा। ठीक है, अब आते हैं इसी टॉपिक पे वापस कि मेजरमेंट स्केल्स कितने टाइप के होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला आता है रेशियो स्केल। अब रेशियो स्केल क्या होता है, बेसिकली अगर मैं आपको कहूँ कि रेशियो स्केल क्या होता है, इसको एक सिंपल सी चीज़ में समझो कि रेशियो स्केल जो होगा ना वो कभी भी नेगेटिव नहीं होगा। इतनी बात दिमाग में याद रखना कि रेशियो जो स्केल है वो कभी भी नेगेटिव नहीं होगा और उसका साइज कांस्टेंट साइज का होगा। जैसे मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि एक जो किलोमीटर है उसमें एक हज़ार मीटर होंगे, ठीक है, तो ये कांस्टेंट साइज है उसका। या फिर मैं ये कहूँ कि जैसे एक, दो, तीन, चार, तो बेसिकली ये कांस्टेंट साइज से बढ़ता हुआ जा रहा है, एक एक इनमें ऐड होता जा रहा है, ठीक है। तो इस टाइप का जो मेजरमेंट करूंगा मैं, इस टाइप का जो, इस टाइप की जो स्केल का मेजरमेंट करूंगा उसको कहेंगे हम रेशियो स्केल। ठीक है, अच्छा तो अब दूसरे वाले स्केल पे आते हैं। दूसरा वाला, अब जैसे इसमें ही एक एग्जांपल देख लेते हैं पहले रेशियो स्केल का, वेट्स। अब जैसे वेट है, वेट कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, कभी सुना है कि सत्तर माइनस सत्तर किलो इसका वजन है, नहीं होता। इस तरीके से वॉल्यूम के बारे में, तो वॉल्यूम का भी हमने नहीं सुना कि माइनस ट्वेंटी एम एल जरा पानी दे देना, ये भी नहीं सुना हमने, है ना। तो अगर तुम्हें नेगेटिव चीज़ मिल रही है, है ना, तो नेगेटिव जो डाटा मिल रहा है तो उसमें देखना कि क्या वो रेशियो स्केल में आएगा कि नहीं आएगा, तो वो रेशियो स्केल में नहीं आएगा, नेगेटिव वाली चीज़ है ना, ठीक है।
अब आता है इंटरवल स्केल। इंटरवल क्या होता है? बेसिकली इंटरवल किसको कहते हैं? एक तरीके के गैप को कहते हैं, है ना। मतलब मान लो कि एक ये है ए और एक ये है बी, ठीक है। अब ए और बीच का जो डिफरेंस है इसी को इसका इंटरवल कहेंगे, ठीक है। तो इसके अंदर क्या है ना, बेसिकली एक जो इंटरवल है उसके साइज, वो साइज कांस्टेंट होगा। मतलब जैसे मैंने माना कि दो से लेके चार, चार से लेके छः, छः से लेके आठ और आठ से लेके दस, इसमें जो इनके बीच का इंटरवल है वो कितना है, दो, है ना। तो इस स्केल के अंदर जो इस पैरामीटर होगा इसके अंदर हम क्या करते हैं, बेसिकली जो इंटरवल होता है उसको हम कांस्टेंट रखते हैं। जैसे मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि मैं एक एग्जांपल लेता हूँ कि जयपुर का टेम्परेचर अगर मैं बात करूँ, ठीक है, जयपुर के टेम्परेचर की अगर मैं बात करूँ, मैंने कहा जयपुर का जो टेम्परेचर है, जयपुर का जो टेम्परेचर है वो मॉर्निंग में था ट्वेंटी डिग्री, लेकिन वो आफ्टरनून में कितना हो गया, वो हो गया आपका चौबीस डिग्री। तो इनके बीच का जो इंटरवल है वो कितना हो गया, चार डिग्री। मैंने माना कि ये आज तेईस तारीख को इतना है, ठीक है, चौबीस तारीख को मैं मानता हूँ कि मॉर्निंग में इक्कीस डिग्री था और आफ्टरनून में कितना हो गया, पच्चीस डिग्री। तो इनके बीच का इंटरवल कितना हो गया, चार डिग्री का हो गया, है ना। तो इस तरीके से एक इंटरवल चलता जा रहा है और ये क्या हो रहा है कि मॉर्निंग और आफ्टरनून का एक डाटा सेट मेरे को मिलता हुआ जा रहा है, ठीक है। तो ये हमने समझ लिया। अच्छा, इससे सर डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है कि आपको कोई भी चीज़ें बोल दी, जैसे उसने यही क्वेश्चन पूछ लिया कि जयपुर का टेम्परेचर का, जयपुर का टेम्परेचर कौन सी स्केल में आएगा, रेशियो में आएगा, है ना, ये इंटरवल में आएगा, किसमें आएगा। तो रेशियो में ये क्यों नहीं आ सकता, इस चीज़ को समझना। क्या मैं ये नहीं बोल सकता कि जैसे मान लो कि चलो जयपुर तो गर्म जगह है, लेकिन अगर जैसे मैं किसी और जगह पे जाऊँ, जैसे मैंने माना कि मैं कश्मीर चले गया, तो कश्मीर में तो माइनस वन भी चले जाता है, तो डाटा माइनस में चले गया ना यहाँ पे, तो यहाँ पे इस वजह से हम इसको रेशियो उसमें नहीं ले पाएंगे, ठीक है। आगे चले, आगे क्या है, ऑर्डिनल स्केल। अब ऑर्डिनल का मतलब क्या है, आप ये समझ लो, ऑर्डिनल मतलब ऑर्डर। इनको क्या करना है, इसको एक पर्टिकुलर ऑर्डर में लगाना है। जैसे मैंने कहा पहले पन, जैसे मैंने कहा सबसे पहले क्या आएगा, सबसे पहले आया पिचहत्तर, फिर उसके बाद सतासी, फिर एटी नाइन, है ना, इस तरीके से नाइन्टी, ऐसे चलता जा रहा है, ठीक है। तो बेसिकली क्या हो रहा है, एक तरीके से इंक्रीमेंट होता जा रहा है या इंक्रीज होता जा रहा है डाटा, है ना। ये एक ऑर्डर में चल रहा है कि इंक्रीज ही होता जा रहा है या फिर डिक्रीज ही होता जा रहा है, इस तरीके का एक ऑर्डर चल रहा होगा तो उसको हम कहेंगे ऑर्डिनल स्केल, ठीक है। अब आता है दूसरा नॉर्मल स्केल। नॉर्मल स्केल में क्या होता है, बेसिकली रैंडम चीज़ें हो जाती हैं। रैंडम चीज़ें कैसे, मतलब उसमें कोई ऑर्डर नहीं है। मतलब मैंने माना कि सबसे पहले सेवेंटी फाइव यहाँ पे था, फिर एटी नाइन आ गया, फिर उसके बाद एटी सेवन आ गया, है ना। फिर उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद मैंने माना सेवेंटी टू आ गया, तो पहले तो बढ़ रहा था, फिर अचानक से घट गया, तो कोई ऑर्डर को फॉलो नहीं कर रहा ना यहाँ पे। तो इस टाइप का जो स्केल होगा उसको हम कहेंगे नॉर्मल स्केल।
ठीक है, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट टॉपिक है टाइप ऑफ डाटा। डाटा मैंने जैसे भी बताया आपको, डाटा कोई भी संख्याएँ हो सकती हैं, किसी भी तरीके का ग्रुप हो सकता है, है ना। बेसिकली जो किसी चीज़ की इन्फॉर्मेशन दे कोई भी चीज़, तो वो डाटा है हमारे पास, है ना। अब डाटा दो टाइप का होता है, एक तो क्वालिटेटिव डाटा और एक क्वांटिटेटिव डाटा। क्वालिटेटिव मतलब क्वालिटी से रिलेटेड, क्वांटिटेटिव मतलब क्वांटिटी से रिलेटेड। क्वांटिटी, क्वांटिटी क्या होती है? मात्रा, है ना। क्वालिटी क्या होती है? किसी भी तरीके की क्वांटिटी, वो क्वालिटी है आपके पास, ठीक है। तो क्वालिटी की अगर मैं बात करूं तो बेसिकली वो दो टाइप की हो सकती है। क्वालिटेटिव जो डाटा होगा बेसिकली वो दो टाइप का होगा, या तो नॉर्मल डाटा होगा या ऑर्डिनल डाटा होगा। नॉर्मल मैंने बताया जैसे कि कोई स्पेसिफिक ऑर्डर नहीं होगा उसका, और ऑर्डिनल का क्या होगा कि स्पेसिफिक ऑर्डर होगा। जैसे क्वांटिटेटिव का मतलब क्या है, क्वा-, क्वालिटेटिव का मतलब क्या है, इस चीज़ को समझना। जैसे क्वालिटेटिव से मतलब मैं किसी भी चीज़ की कैरेक्टरिस्टिक, कैरेक्टरिस्टिक को बताऊंगा, ठीक है। कैसे? जैसे कि मैंने बताया कि आदमी है कि औरत है, ठीक है। मैंने बताया कि उसकी आँख का कलर ब्लू है कि काला है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कोई भी न्यूमेरिकल वैल्यू यूज नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे बेसिकली क्या कर रहा हूँ, उसकी कैरेक्टरिस्टिक को, अ, डिटेल को, अ, डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। उसी तरीके से क्वांटिटेटिव में क्या होगा, क्वांटिटेटिव में क्या करेंगे हम, बेसिकली न्यूमेरिकल वैल्यू को डिस्कस करेंगे। जैसे मैंने एज को डिस्कस किया कि एक की 5 साल है, एक की 10 साल है, एक की 12 साल है ना। इस टाइप की जो चीज़ें होंगी वो क्वा-, अ, क्वांटिटेटिव, अ, उसमें आ जाएगी, डाटा में आ जाएगी। और क्वालिटेटिव में क्या आंसर आएगी, जो कैरेक्-, अ, कैरेक्टरिस्टिक जो हमारी, अ, चीज़ें होंगी उसको डिस्क्राइब कर रही होंगी, ठीक है। अब जैसे इसमें मैंने बताया कि आपको क्वालिटेटिव में कौन-कौन से होंगे, जैसे नॉर्मल होगी, ऑर्डिनल होगी, ये हम ऊपर भी पढ़ते हुए आए हैं कि और नॉर्मल में क्या होगा, बेसिकली कोई ऑर्डर फॉलो नहीं हो रहा होगा, रैंडम हो रहा होगा, पहले आदमी आ गया फिर औरत आ गई, फिर आदमी आ गया, फिर आदमी आ गया, फिर औरत आ गई, तो मतलब ऐसे कोई रैंडम चीज़ें हो रही होंगी तो उसको हम नॉमिनल कहेंगे। जबकि ऑर्डर में क्या होगा, ऑर्डर में जैसे कि अगर मैंने कहा कि एक लाइन लगी हुई है जिसमें सारे आदमी हैं, दूसरी लाइन लगी हुई है जिसमें औरतें हैं, तो बेसिकली क्या हुआ है कि एक ऑर्डर को फॉलो करते हुए चीज़ें हुई हैं। अब अगले वाले पे आते हैं, अगला वाला क्या है बेसिकली क्वालिटेटिव डाटा। एक तो होता है डिस्क्रीट डाटा और एक होता है कंटिन्यूअस डाटा। देखो यहाँ पे नॉमिनल बोला और ऑर्डिनल बोला है, जिसमें ऑर्डर को फॉलो नहीं हो रहा, इसमें ऑर्डर फॉलो हो रहा है। यहाँ पे भी ऐसी है, यहाँ पे भी डिस्क्रीट डाटा होगा। एक डिस्क्रीट डाटा बोले तो डिस्क्रीट डाटा मतलब जो फैला हुआ है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि 87 हो गया है ना, फिर उसके बाद से-, 72 आ गया, फिर 87 हो गया, फिर उसके बाद 71 आ गया, तो डिस्क्रीट है, मतलब पहले बढ़ रहा है, कभी घट रहा है, कभी बढ़ रहा है, कभी बढ़-, घट रहा है। कंटिन्यूअस का मतलब कि एक बार बढ़ा और फिर बढ़ता चला गया, मतलब इसमें घटेगा नहीं, रैंडम चीज़ें नहीं होंगी, ठीक है। अब आती है वही इंटरनल क्या हो गई और रेशियो क्या हो गया, ये अभी हमने पढ़ा कि, अ, जो तुम्हारा इंटरवल जो होगा बेसिकली इंटरवल में क्या होगा कि एक बीच का गैप मिलेगा, और रेशियो में क्या होगा बेसिकली गैप नहीं मिलेगा और वो कभी भी नेगेटिव नहीं होगा, ये वाला कभी भी नेगेटिव डाटा नहीं होगा, ठीक है। ये हमारे पास चीज़ें आ गई। ओके, अब अगला, अग, अब अगले पे बात करते हैं।
अब हम आते हैं कि सैंपल और पॉपुलेशन होगी क्या। तो सैंपल और पॉपुलेशन क्या है? देखो पॉपुलेशन है एक बहुत बड़ी चीज़, ऐसे समझ लो कुछ भी हो सकती है, लोगों का समूह हो सकता है, है ना, या फिर मैंने कहा कि जानवरों का समूह हो सकता है, मतलब एक तरीके का ग्रुप वो पॉपुलेशन को बताएगा, ठीक है। जबकि सैंपल क्या होगा, उस जो पॉपुलेशन है उसमें से कुछ लोगों को मैं अगर लेके आ गया तो वो होगी उसका सैंपल, ठीक है। तो अब तक हमने पढ़ लिया, क्या-क्या पढ़ा हमने, हमने टाइप ऑफ स्टैटिस्टिक पढ़ा, फिर उसके बाद हमने पढ़ा कि डाटा कितने तरीके का होता है, हम उसको मेज़र किस तरीके से करते हैं, है ना, मेज़र के क्या-क्या स्केल हैं, और अब हमने पढ़ा कि पॉपुलेशन क्या है और सैंपल क्या है। अब आगे हम पढ़ेंगे कि जो हमने जो स्टैटिस्टिक पढ़ी थी डिस्क्रिप्टिव टाइप की, उसमें जो हमने पढ़ा था कि उसको हम डिस्क्रिप्टिव टाइप की जो स्टैटिस्टिक है वो बेसिकली किस टाइप की हो सकती है, मीन, मो-, मीडियन, मोड, इनसे हम पता करते हैं, है ना। चलो ठीक है, तो आगे की वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब करना। Thank you.